नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल NEXT9NEWS पर। मेरा नाम है दीपक गुप्ता। महाराष्ट्र में पहले कैबिनेट विस्तार के बाद कई बागी विधायकों की नाराजगी की खबरें सामने आई थीं, लेकिन उन सब नाराज विधायकों को शिंदे ने समझा दिया था आसानी से, क्योंकि कई सारे ऐसी शर्तें थी, कई सारे ऐसे वादे थे जो बगावत के वक्त याद दिलाए गए शिंदे के द्वारा। लेकिन इस बीच फडणवीस ने बागी विधायक, जो एक बागी विधायक हैं, उनको नसीहत देते नजर आए। आखिर क्या नसीहत दी और किस मुद्दे पर नसीहत दी, वो सचमुच चौंका देने वाली है। और उन विधायक ने भी ये गलती स्वीकार करी कि उनसे एक बहुत बड़ी गलती हो गई थी और जो बातें उन्होंने जनता के बीच रखी थी वो वापस लेते नजर आए और साथ ही साथ उन्होंने कुछ सच को स्वीकार करा। ये सारी जानकारी और जो राजनीतिक समीकरण अब बन रहे हैं कि बगावत के बाद विधायक नाराज हो रहे हैं शिंदे फडणवीस से, वो आप हम, आ, हम आपको समझाते हैं। कंप्यूटर स्क्रीन पर लेकर चलते हैं आर्टिकल के जरिए, ताकि आपके लिए ज्यादा आसान हो जाए। देख सकते हैं किस तरीके से फडणवीस और शिंदे की जब सरकार बनी थी, लेकिन यहाँ पर आर्टिकल आया, eknath shinde गुट के मंत्री देवेंद्र फडणवीस ने क्यों दी थी नसीहत, खुद मिनिस्टर ने बताई इनसाइड स्टोरी। दरअसल ये मामला है कि eknath shinde और देवेंद्र फडणवीस की लीडरशिप में बनी सरकार में पहली बार आपसी मतभेद देखने को मिले। सीएम देवेंद्र फडणवीस ने बीते सोमवार को eknath shinde गुट को, अ, के कृषि मंत्री abdul sattar को कैबिनेट मीटिंग में नसीहत दी। इस दौरान खुद CM eknath shinde और राज्य सरकार के वरिष्ठ अधिकारी मौजूद थे। सीएम अथवा डिप्टी सीएम से चर्चा किए बिना ही abdul sattar की ओर से सीएम किसान सम्मान योजना का ऐलान करने पर फडणवीस ने ऐतराज जताया था। उन्होंने कहा था कि अपने विभाग की योजनाओं की घोषणा करते समय आपसे अपेक्षा की जाती है कि आप पहले मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री से चर्चा करें, यानी कि उन्होंने बिना चर्चा करे ही ऐलान कर दिए थे। उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने जल्दबाजी में घोषणा करने वाले मंत्री को कठोर शब्दों में नसीहत दी। अब कृषि मंत्री abdul sattar ने आज उसी बैठक की अंदरूनी कहानी बताई। उन्होंने कहा कि मैंने नीतिगत निर्णय की घोषणा की थी, मैंने केवल मीडिया के सामने अपने विचार व्यक्त किए थे, लेकिन मीडिया की ओर से इस योजना के लिए के ऐलान की तरह चला दिया गया, इसे गलत संदेश दिया गया था। इन्होंने कहा कि भले ही मैंने अपने विचार व्यक्त कर, कर दिए थे, लेकिन मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री की मंजूरी के बिना कुछ नहीं होता, यह सच है। पिछले हफ्ते जब कैबिनेट की बैठक में यह मुद्दा उठा तो उन्होंने मुस्कुराते हुए यह सलाह दी थी और कोई नाराजगी नहीं है। abdul sattar ने इस मीटिंग की हकीकत बताई कि किस तरीके से उन्होंने ऐलान कर दिया था और वो बिना ऐलान मतलब फडणवीस और शिंदे की अनुमति के था और जनता के बीच अपनी विचार रख दिए। तो ऐसी बातें पहले मीटिंग में तय होनी चाहिए, सबकी राय लेनी चाहिए, उसके बाद जनता के बीच रखना चाहिए। तो जब, अ, कैबिनेट विस्तार हुए थे तो उनको भी एक पद मिला था, कृषि मंत्री जी आपको बताया वो पद मिला था। लेकिन अब यहाँ पर लताड़ लगाते लगाते नजर आए, जिस तरीके से यहाँ पर बातें करते नजर आए फडणवीस, ये साफ था कि चेतावनी थी सभी विधायकों की कि शिंदे और फडणवीस ये इस राज्य के अभी कहीं ना कहीं करता धरता है, बिना परमिशन के कोई कामकाज नहीं होना चाहिए। बाकी मंत्री भी हैं, चर्चा करना जरूरी है। तो ये अपने आप में बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि इससे अपने आप में सुगबुगाहट तेज हो जाती है अंदरूनी तौर पर कि एक जलन की यहाँ पर बू सी आती है, जलन हो जाती है, ईर्ष्या हो जाती है कि वो क्यों फैसले लें, हम भी तो कोई मंत्री, हमारा भी तो कोई कद है। लेकिन अभी तक सरकार सही चल रही है, देखते आने वाले वक्त में और क्या होता है। बने रहे चैनल के साथ ऐसी और तमाम बड़ी खबरों के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद।